Nadine Gordimer द्वारा लिखी कहानी Once Upon A Time, आइए इसकी Hindi में समरी पढ़ते हैं। Once Upon A Time कहानी समाज में बढ़ती हुई सुरक्षा की मांग और इससे जुड़े डर को चित्रित करती है। यह कहानी समाज में जातिवाद, सामाजिक असमानता और पारंपरिक मौलिक संरचनाओं के खिलाफ है। कहानी का प्रारंभ एक सम्मेलन से होता है, जहां लेखिका से कहानी सुनाने की प्रार्थना की जाती है। वह अपने घर में वापस लौटती है और वहां एक अजीब आवाज़ सुनाई पड़ती है, जिससे उसे डर लगता है। उस डर को दूर करने के लिए उसे अपनी तरह की एक कहानी सुनानी पड़ती है। उस कहानी में एक परिवार है जो एक सुरक्षित स्थल में अपना घर बनाता है। परिवार में पति, पत्नी और उनका छोटा लड़का है। वे बहुत ही खुश और संतुष्ट हैं, लेकिन उन्हें अपनी सुरक्षा की चिंता रहती है। इस चिंता के कारण वे अपने घर के आसपास एक ऊंची दीवार बनवाते हैं, जिस पर बिवेयर ऑफ डॉग का चित्र और संज्ञापन भी लगा है। लेकिन उन्हें इससे भी सुरक्षा महसूस नहीं होती, तो वे दीवार पर कांटे का तार लगवाते हैं। लेकिन जब भी वे समाचार में चोरियों और घर में घुसपैठ की खबरें सुनते हैं, उन्हें अधिक डर लगने लगता है। समय के साथ जब वे सुनते हैं कि उनके पड़ोस में चोरी हुई है, तो उनकी चिंता और भी बढ़ जाती है। अब वे एक और उपाय अपनाते हैं, ड्रैगन टीथ नामक कांटे का तार, जो उन्हें और भी सुरक्षित महसूस कराता है। परिवार के छोटे लड़के को उस दीवार पर चढ़ने की आदत हो जाती है। जैसे जैसे वह बड़ा होता जा रहा है, वह कहानियों में सुने प्रिंस की तरह दीवार पार करके अपनी प्रिंसेस को बचाना चाहता है। लेकिन एक दिन जब वह ड्रैगन टीथ पर चढ़ता है तो वह उसमें उलझ जाता है और घायल हो जाता है। यह दृश्य कहानी में सबसे अधिक प्रभावित करने वाला है, जो दर्शाता है कि कैसे हमारी सुरक्षा की भावना हमें और हमारे परिवार को हानि पहुंचा सकती है। कहानी समाप्त होते हुए लेखिका अपने घर में हुई आवाज़ की जांच करती है और पता चलता है कि वह आवाज़ उसके घर की टूटी हुई खिड़की से आ रही थी। Nadine Gordimer इस कहानी के माध्यम से हमें यह सिखाने की कोशिश करती है कि कभी-कभी हमारी अपनी सुरक्षा की मांग हमें और हमारे परिवार को अधिक खतरे में डाल सकती है। उनका संदेश है कि अधिक सतर्कता और संवेदनशीलता अधिक समस्याओं का कारण बन सकती है और जिस समाज में हम जीते हैं वह हमें और हमारे परिवार को सच में सुरक्षित रखने के लिए सहायक हो सकता है। धन्यवाद।